Hello friends, welcome to AD Star classes. आज हम बात करने जा रहे हैं भारत के महत्वपूर्ण पर्वत के बारे में और इस वीडियो में भारत में जितने भी महत्वपूर्ण पर्वत हैं उनके बारे में मैं आपके साथ डिटेल से और फैक्ट के साथ डिस्कस करूंगा, तो आप हमारा वीडियो पूरा और एंड तक ध्यान से देखिए। इससे पहले हिमालय के बारे में मैंने आपको पूरे डिटेल और फैक्ट के साथ बताया, तो अगर आपने हमारा वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हिमालय के वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारा हिमालय का वीडियो देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अरावली पर्वत के बारे में। ये दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है जो एक वलित पर्वत श्रृंखला है। कौन? अरावली पर्वत। ये एक वलित पर्वत श्रृंखला है। यहाँ मैप दिया हुआ है, मैप के बारे में मैं आपसे थोड़ी देर बाद डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि वलित पर्वत क्या होते हैं। पृथ्वी के अंदर की उथल-पुथल या पृथ्वी के अंदर जो आंतरिक गतिविधियां होती हैं, इन्हीं गतिविधियों के कारण जब धरातल की चट्टानें मुड़कर किसी पर्वत का आकार ले लेती हैं तो यही जो मुड़ा हुआ पर्वत होता है इसे वलित पर्वत या फोल्ड माउंटेन के रूप में हम जानते हैं। छह सौ बानवे किलोमीटर ये लंबा है। कौन? अरावली पर्वत। छह सौ बानवे किलोमीटर लंबी अरावली पर्वत श्रृंखला भारत के चार राज्य, अब ये चार राज्य कौन कौन से हैं? हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और गुजरात। इन्हीं चारों राज्यों में अरावली पर्वत श्रृंखला फैली हुई है। कौन कौन से? हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और गुजरात। लेकिन अरावली का लगभग 80% भाग राजस्थान जिले में केवल है। कहाँ पे? केवल राजस्थान में अरावली का 80% भाग स्थित है। राजस्थान में अरावली को स्थानीय लोगों के द्वारा आडावाला डूंगर, क्या कहते हैं? आडावाला डूंगर, ये अरावली को राजस्थान में स्थानीय लोगों के द्वारा कहा जाता है। ये क्षेत्र गुजरात के खेड़ ब्रह्मा से शुरू होकर अजमेर और जयपुर, अजमेर और जयपुर ये राजस्थान पड़ते हैं, इन्हीं से हो, होते हुए हरियाणा के दक्षिणी भाग में प्रवेश करके दिल्ली के दक्षिणी भाग तक जाता है अरावली पर्वत। दिल्ली पहुंचते पहुंचते पर्वत की ऊंचाई कम होते होते मैदान में तब्दील हो जाती है। कौन से? अरावली पर्वत की। अरावली पर्वत को मुख्यतः तीन भागों में, में विभाजित किया जाता है। कौन कौन से ये भाग हैं इनके बारे में देखते हैं। सबसे पहला है जरगा रेंज, हर्षनाथ रेंज और दिल्ली रेंज। ये तीन अरावली के भाग हैं। इस तरीके से अरावली है गुजरात से लेकर के दिल्ली तक। तो सबसे पहला है जरगा रेंज, दूसरा है हर्षनाथ रेंज और तीसरा है दिल्ली रेंज। आपको याद रखना है। देखिए ये है अरावली पर्वत। मैं आपको मैप में कुछ बताने की कोशिश किया हूँ, अगर आपको मैप समझ में आ रहा है तो काफ़ी बेहतर है, क्योंकि अगर आप चीज़ों को मैप, मैप के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे तो आप लाइफ टाइम कभी भी चीज़ों को भूलेंगे नहीं। ये है अरावली पर्वत। जगह जगह टीले हैं, जगह जगह यहाँ पे पहाड़ हैं और विविधताएं यहाँ कम पाई जाती हैं। कहाँ पे? अरावली पर्वत में। क्यों? क्योंकि अरावली पर्वत में वर्षा कम होती है, आपको याद रखना है, यहाँ वर्षा कम होती है। क्यों? इसके बारे में मैं आपको मानसून चैप्टर जब पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे पूरे डिटेल के साथ बताऊंगा। आप यहाँ पे सिर्फ मैप देखिए और मैप में देखिए जगह जगह कंकड़ हैं, टीले हैं, ऐसे कटे फटे पहाड़ हैं, यही अरावली पर्वत में, में स्थित हैं। आगे बात करते हैं, एक नोट दिया हुआ देखते हैं नोट क्या है, और नोट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। नोट पे यह है, अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है और गुरु शिखर 1722 मीटर ऊंची है। ये माउंट आबू में है। कहाँ? माउंट आबू, ये राजस्थान में पड़ता है और ये काफ़ी ज़्यादा दर्शनीय स्थल है राजस्थान का। अरावली पर्वत का पश्चिमी भाग, जो पश्चिमी भाग है अरावली का, ये मारवाड़ और पूर्वी भाग मेवाड़ कहलाता है। यहीं से क्रमशः मारवाड़ से मारवाड़ी और पूर्वी भाग में जो मेवाड़ है, मेवाड़ से मेवाड़ी आते हैं। अरावली में ज़्यादातर जंगल इसके दक्षिण के पहाड़ों में पाए जाते हैं और उत्तर की पहाड़ियाँ जो हैं वो काफ़ी पथरीली है। मैंने आपसे बोला जगह जगह टीले पाए जाते हैं, रेत के मैदान पाए जाते हैं अरावली की जो श्रेणी है उसमें। और राजस्थान में जो अरावली श्रेणी 80% फैली हुई है उसमें लगभग रेत के टीले भी पाए जाते हैं। दिल्ली का जो राष्ट्रपति भवन है वर्तमान समय में, वो इसी अरावली पर्वत श्रृंखला के अलग-अलग पहाड़ों के ऊपर बना हुआ है। अब बात करेंगे हम जो प्रायद्वीपीय पर्वत हैं उनके बारे में। प्रायद्वीपीय पर्वत में सबसे पहले बात करेंगे विंध्याचल पर्वत के बारे में। क्यों? क्योंकि विंध्याचल जो पर्वत है ये उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत को डिवाइड करता है। विंध्याचल पर्वत, इस पर्वतमाला का विस्तार गुजरात से लेकर पूर्व में उत्तर प्रदेश तक है। विंध्याचल पर्वत ही उत्तर व दक्षिण भारत को स्पष्ट रूप से अलग करता है, इसके बारे में मैंने आपको बताया। और इसकी औसतन ऊंचाई है 200 मीटर, ये यानी ये अधिक ऊंचा नहीं है, इसकी औसतन ऊंचाई केवल 200 मीटर है। पश्चिम में गुजरात से लगभग 1086 किलोमीटर तक विस्तृत ये श्रेणी मध्य प्रदेश को पार करते हुए उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले, जिसे बनारस भी कहा जाता है, वहीं पे गंगा नदी की घाटी में मिल जाती है। कौन? विंध्याचल पर्वत। और उत्तर प्रदेश में मुख्य रूप से दो जिले कौन-कौन से? सोनभद्र और मिर्जापुर। इन्हीं दोनों जिलों में विंध्याचल की जो श्रेणी है यानी जो विंध्याचल पर्वत हैं वो स्थित हैं। विंध्याचल पर्वत मालवा पठार का दक्षिणी छोर बनाता है और इसके बाद ये दो शाखाओं में बढ़ जाता है। पहला शाखा इसकी है कैमूर श्रेणी। कैमूर श्रेणी जो सोन नदी के उत्तर से पश्चिमी बिहार राज्य तक फैली हुई है और इसकी दूसरी शाखा है जो सोन, इसकी दूसरी, दूसरी जो शाखा है उसका नाम है दक्षिणी शाखा, जो सोन और नर्मदा नदी के ऊपरी क्षेत्र के बीच मैकाल श्रेणी, मैकाल श्रेणी पर अमरकंटक पठार है और यहीं पे सतपुड़ा जो पर्वत श्रेणी है उसी में ये मिल जाती है। मालवा पठार के दक्षिण से आरंभ होकर, आपको याद रखना है जो मालवा पठार है उसके दक्षिण से आरंभ होकर ये श्रेणी पूरब की ओर मध्य प्रदेश तक विस्तृत है। और ये भारत की दक्षिण, देखिए यहाँ पे हाईलाइट है, भारत को दक्षिण भारत से अलग करता है कौन? यही विंध्याचल पर्वत श्रेणी। मैंने आपसे पहले बताया उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत इन दोनों को डिवाइड करता है विंध्याचल श्रेणी। अब इसे मैप में देखते हैं, कुछ इस तरीके से है, काफ़ी खूबसूरत इसका नज़ारा है। आगे बढ़ते हैं, सतपुड़ा पर्वत के बारे में मैं आपसे बात करता हूँ। सतपुड़ा पश्चिम में राजपीपला पहाड़ी है। राजपीपला से आरंभ होकर छोटा नागपुर के पठार तक ये विस्तृत है। कौन? सतपुड़ा पर्वत। सतपुड़ा पर्वत ये भारत के मध्य भाग में स्थित एक पर्वतमाला है। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी से नर्मदा और ताप्ती की दरार घाटियों के बीच राजपीपला पहाड़ी, महादेव पहाड़ी और मैकाल श्रेणी, ये तीन श्रेणियां हैं, राजपीपला, महादेव और मैकाल। इन्हीं तीनों श्रेणियों के रूप में पश्चिम से पूरब की ओर विस्तृत है सतपुड़ा पहाड़ी, आपको याद रखना है। पूरब में इसका विस्तार छोटा नागपुर पठार तक है। ये पर्वत श्रेणी एक ब्लॉक, याद रखना है, एक ब्लॉक पर्वत है। कौन? यही सतपुड़ा पहाड़ी, जो मुख्यतः ग्रेनाइट और बेसाल्ट चट्टानों से निर्मित है। आगे बात करते हैं इस पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी। सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़, ये 1350 मीटर ऊंची है और जो महादेव पर्वत पर स्थित है। और महादेव पर्वत बीच में है यहाँ पे। इससे पहले मैंने आपको बताया, एक तरफ है राजपीपला, इधर बीच में है महादेव और आगे है मैकाल। अब बात करेंगे पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट को हम सह्याद्री के रूप में जानते हैं। इसे आप हाईलाइट कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट ताप्ती नदी जो कि गुजरात के अरब सागर में खंबात की खाड़ी के पास में अपना मुहाना बनाती है, यहीं से शुरू होकर ये कन्याकुमारी यानी तमिलनाडु तक फैला हुआ है। ये भारत के छह राज्य कौन कौन से? पहला, नीचे से आप देखिए मैप से, यहाँ से बिल्कुल यहाँ जो मैप है यहाँ देखिए, तो सबसे पहले तमिलनाडु, फिर कर्नाटक, केरल, गोवा, महाराष्ट्र और गुजरात में फैला हुआ है पश्चिमी घाट। इसकी लंबाई लगभग 1600 किलोमीटर है, यानी 1600 किलोमीटर लंबा है पश्चिमी घाट। ये पर्वत एक वास्तविक पर्वत नहीं बल्कि प्रायद्वीपीय पठार का अपर्दित खाड़ करार है, आपको याद रखना है। इसके उत्तरी भाग में, इसे मैप में मैं अभी आपको नीचे बताऊंगा, उत्तरी भाग में बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती हैं। थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट, ये पश्चिमी घाट पर्वत पर स्थित हैं। ये तीनों घाट कौन कौन से? थाल घाट, भोर घाट और यहाँ मैं कलर चेंज कर रहा हूँ, और पाल घाट, जिससे आपको दिखे। अब देखिए थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट। पश्चिमी घाट भारत के सबसे ज़्यादा वर्षण क्षेत्रों में से एक है। साथ ही ये भारतीय प्रायद्वीप की जलवायु को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित भी करता है। प्रायद्वीपीय भारत की अधिकांश नदियों का उद्गम पश्चिमी घाट से होता है, इसीलिए दक्षिण भारत का संपूर्ण अपवाह तंत्र पश्चिमी घाट से ही नियंत्रित होता है। अब यहाँ से मुख्य नदियाँ कौन-कौन सी निकलती हैं सह्याद्री से? तो गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है और पेरियार है। ये जितनी भी नदियां हैं ये निकलती तो पश्चिम घाट से हैं, लेकिन अपना मुहाना ये पूर्वी घाट में बनाती हैं। इसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगा। आगे बात करते हैं, नोट है इसमें भी, इसके नोट के बारे में देखते हैं। ये यानी जो पश्चिमी घाट है ये भारतीय जैव विविधता का हॉट स्पॉट भी है। भारतीय जैव विविधता में आपको बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में कितने हॉटस्पॉट हॉटस्पॉट हैं, इसके बारे में मैं आपको कुछ दिन बाद बताऊंगा। आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कितने हॉट स्पॉट हैं वर्तमान में भारत में। प्रायद्वीपीय पर्वतों की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुड़ी, ये अन्नामलाई पहाड़ियों में स्थित है। सुदूर दक्षिण में यानी दूर दक्षिण में बिल्कुल नीचे कार्डोमम की पहाड़ियाँ भी हैं, आपको याद रखना है। अब यहाँ पे देखिए मैप है, अब मैं आपको मैप के अकॉर्डिंग पश्चिमी घाट के बारे में बताता हूँ। देखिए जो हाईलाइट हुआ है ये चीज़ें, ये जो हाईलाइट है ऊपर से लेकर नीचे, ये है पश्चिमी घाट, आपको याद रखना है। जबकि ये है पूर्वी घाट, ये वाला एरिया, इसके बारे में मैं अभी आपसे बात करूंगा। पहले पश्चिमी घाट, तो यहाँ से देखिए ये नीचे आपको पता होगा यह है खंबात की खाड़ी, ये अरब सागर का जो भाग है ये है खंबात की खाड़ी, ये वाला भाग। और यहीं से यहाँ ताप्ती से शुरू होती है, ताप्ती अपना मुहाना में आती है यहाँ पे खंबात की खाड़ी में, और यहीं से शुरू होगी ये बिल्कुल नीचे यहाँ महाराष्ट्र से होते हुए, कर्नाटक से होते हुए, गोवा से होते हुए, केरल से होती है और बिल्कुल नीचे आती है तमिलनाडु पे, यहाँ तक फैला हुआ है ये पश्चिमी घाट, आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ा बात करेंगे नीलगिरी पर्वत के बारे में। नीलगिरी पर्वत, ये नीलगिरी की पहाड़ियाँ जो हैं, आपको याद रखना है, जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं वो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट का मिलन बिंदु है, यानी जो ऐसे करके मिलन बिंदु है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ये जो मिलन बिंदु है यहाँ का, जहाँ पे ये ख़त्म होता है, ये नीलगिरी के जो पर्वत है यहीं पर स्थित है और यहीं पे आके ये पूर्वी घाट ऐसे इसमें मिल जाता है नीलगिरी के पर्वत में, आपको याद रखना है। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है दोदा बेटा। कौन है? दोदा बेटा, आपको याद रखना है दोदा बेटा। अब हम बात करेंगे पूर्वी घाट के बारे में। पूर्वी घाट की औसतन ऊंचाई है 615 मीटर। कितनी? 615 मीटर। और ये श्रृंखला लगभग 1300 किलोमीटर लंबी है, जबकि पश्चिमी घाट लगभग 1600 किलोमीटर लंबी थी, यानी पूर्वी घाट के कंपेयर में पश्चिमी घाट काफ़ी लंबा है। ये श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी यानी पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है महेंद्रगिरी, इसकी ऊंचाई है 1501 मीटर। कितनी? 1501 मीटर। पूर्वी घाट के अंतर्गत दक्षिण से उत्तर की ओर पहाड़ियों को पालकोंडा, अन्नामलाई, नवादा और शिवराय की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। किससे? नीचे से लेकर ऊपर की तरफ आप जब आएंगे, यानी तमिलनाडु के बाद आंध्र प्रदेश, उसके बाद आप और ऊपर बढ़ेंगे तो उड़ीसा, ऐसे जब आप दक्षिण से उत्तर की तरफ बढ़ेंगे तो इन पहाड़ियों का नाम बदल जाता है और स्थानीय नामों में इन्हें पालकोंडा, अन्नामलाई, नवादा और शिवराय के नामों से जाना जाता है। उत्तर में पश्चिम बंगाल राज्य से ये शुरू होता है। कौन?
ये पूर्वी घाट कहाँ से? पश्चिम बंगाल राज्य से, और दक्षिण में ये तमिलनाडु में जाके समाप्त होता है। रास्ते में पूर्वी घाट पर्वत जो है ये श्रृंखलाएं उड़ीसा और आंध्र प्रदेश सहित, कितने पहले ये तेलंगाना में भी था, अब भी तेलंगाना में है, लेकिन आंध्र प्रदेश से जब ये तेलंगाना अलग हो गया तो ये तेलंगाना चला गया, उससे पहले आंध्र प्रदेश में था। इसी के साथ उड़ीसा और आंध्र प्रदेश सहित ये कई राज्यों को कवर करता है। कौन? पूर्वी घाट। उड़ीसा में पूर्वी घाट मयूरभंज जिले में उत्तर सिमलीपाल से शुरू होता है। आपको याद रखना है, उड़ीसा में एक जिला है मयूरभंज, उसी में सिमलीपाल से शुरू होता है पूर्वी घाट उड़ीसा में। इसके बाद ये देखिए आगे बढ़ता है कहाँ? मलकानगिरी में चलता है। और पूर्वी घाट पर्वत श्रृंखला के उल्लेखनीय पर्वत कौन कौन से, इनके बारे में देखिए। देवमाली पर्वत है, मलयगिरी पर्वत है, महेंद्रगिरी, चंद्रगिरी, इसका नाम क्या है आगे, तुरीकोंडा, देवगिरी, धराकोंडा, सांबरीकोंडा, हिमाली, मेट्टूर, सेवराय, नल्लामल्ला, कालरेयान और पंचमलाई, ये आदि पर्वत हैं पूर्वी घाट के, आपको याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, नीचे तमिलनाडु में देखिए मैप है, और नीचे तमिलनाडु में कालरेयन, पालमलाई, पंचमलाई, मेट्टूर और सेवराय, ये जो पहाड़ियां हैं ये पूर्वी घाट की बड़ी ऊंची बड़ी ऊंचाइयों पर स्थित हैं नीचे तमिलनाडु में, आपको याद रखना है। जिंदगड़ा विशाखापट्टनम के अरकू में स्थित है। विशाखापट्टनम, इसके बारे में मैंने आपको हाल में बताया है, इसे वाइजैग भी कहते हैं। अभी यहाँ पे गैस, एक बहुत ही खतरनाक गैस ट्रेजेडी हुई है, उसके बारे में मैंने आपको पूरा बताया था। ये आंध्र प्रदेश में पड़ता है। कहाँ? विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में पड़ता है। यही पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा पर्वत है जिंदगड़ा, आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अब ये मैप में देखते हैं पूर्वी घाट। देखिए यहाँ से शुरू होता है, मैंने आपसे बोला पश्चिम बंगाल, यहाँ शुरू होता है पश्चिम बंगाल का। देखिए थोड़ा सा ये दिख रहा होगा पश्चिम बंगाल, यहाँ पे पश्चिम बंगाल से शुरू होकर ये उड़ीसा से होते हुए इस तरीके से आंध्र प्रदेश से होते हुए थोड़ा सा देखिए छत्तीसगढ़ का इलाका है, थोड़ा सा ये कवर करता है छत्तीसगढ़ को। उसके बाद इधर से होते हुए आंध्र प्रदेश यहाँ दो भागों में बट गया है। यहाँ पे आपको याद रखना है ये दो भागों में बटा हुआ है, तो ये थोड़ा सा आंध्र प्रदेश के अलावा तेलंगाना में भी आता है। उसके बाद ये आंध्र प्रदेश से होते हुए नीचे तमिलनाडु तक फैला हुआ है पूर्वी घाट, आपको याद रखना है। आगे अब इसमें कुछ फैक्ट हैं, देखिए कौन सा फैक्ट है। पश्चिमी घाट की नदियाँ डेल्टा नहीं बनाती हैं, आपको याद रखना है, पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं, जबकि पूर्वी घाट की अधिकांश यानी लगभग सारी नदियां डेल्टा का निर्माण करती हैं। इसके अलावा पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट पर अधिक वर्षा होती है। ऐसा क्यों, ये आपसे पूछ रहा है, ऐसा क्यों होता है, तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये है मैप, अब आप देखिए पूरा डिटेल से, ये है पश्चिमी घाट पूरा और ये है पूर्वी घाट।
हमें पता है, जैसा हम जानते हैं बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, नीचे देखिए मैं आपको नीचे से बता रहा हूँ, बिल्कुल एकदम यहाँ से हिंद महासागर से जब मानसून उठता है तो इस तरीके से आता है और ये दो भागों में बढ़ जाता है। कौन कौन से? एक ये अरब सागर वाला है, ये वाला, ये पूरा अरब सागर का है, और एक ये पूरा है, ये जो हिल्स वाला एरिया है, ये देखिए ये वाला एरिया, ये है बंगाल की खाड़ी। अब नीचे से देखिए, सबसे पहले जब मानसून आता है तो सबसे पहले ये केला यहाँ से दो भागों में डिवाइड होता है, एक अरब सागर में और दूसरा इधर से आता है ये बंगाल की खाड़ी में। बंगाल की खाड़ी का जो मानसून आता है ये काफ़ी लेट आता है, ये अक्टूबर नवंबर में आता है। लेकिन जो अरब सागर का मानसून आता है ये टकरा के सीधा सबसे पहले केला यहाँ है मालाबार तट, जो कि केरल के एक तट है मालाबार तट, यहाँ पे सबसे पहले दो जून को ये वर्षा करता है। इसके बाद हमने अभी पढ़ा थोड़ी देर पहले, ये है पश्चिमी घाट का एरिया यानी वेस्टर्न घाट, ये पश्चिमी घाट का एरिया, और सबसे पहले अरब सागर का मानसून आके यहाँ पे इससे टकराता है और यहाँ पे खूब मूसलाधार वर्षा करता है, जिससे वेस्टर्न घाट यानी जो पश्चिमी घाट है ये विविधताओं का भी क्षेत्र है। कौन सा? पश्चिमी घाट। और इसी वजह से अब जो यहाँ पे ढलान है, क्वेश्चन क्या आपसे पूछ रहा था, आपसे ये कह रहा था कि पश्चिमी घाट की नदियाँ डेल्टा नहीं बनाती हैं, ऐसा क्यों है, जबकि पूर्वी घाट की लगभग सारी नदियाँ डेल्टा का निर्माण करती हैं। इसके अलावा पूर्वी घाट की तुलना में पश्चिमी घाट पर अधिक वर्षा होती है। वर्षा होने का रीज़न तो मैंने आपको बता दिया क्यों होती है। अब आपको मैं ये बताता हूँ कि डेल्टा, जो बात आई है डेल्टा की, पश्चिमी घाट की जो नदियाँ हैं वो डेल्टा नहीं बनाती हैं। देखिए इस मैप में आप देखिए, पश्चिमी घाट का जो ये एरिया है, यहाँ से इस तरफ ढलान जो है वो, इस तरफ जो ढलान है वो कम है, और पश्चिमी घाट की तरफ जो ढलान है यहाँ से प्रायद्वीपीय भारत का वो काफ़ी तीव्र है। आपको याद रखना है इस तरफ की जो ढलानें हैं वो काफ़ी तीव्र है, जबकि पूर्वी घाट की तरफ जो ढलान है प्रायद्वीपीय भारत का वो काफ़ी स्लो है। इसीलिए जब नदियाँ इस ढलान से धीरे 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 नीचे उतरती हैं तो ये मैदानी एरिया में प्रवेश करती हैं और अपने साथ लाए हुए सारे अफवाह तंत्रों यानी जितनी भी कंकड़ पक्कड़ होती हैं, जितनी भी उनकी जब भी जब भी कोई भी नदी ऊपर से नीचे की तरफ बहती है तो वो अपने साथ कई सारे मटेरियल जैसे कि अपने साथ बालू, कंकड़, मिट्टी आदि सारे अपवाह तंत्रों को लेकर चलती है, कई सारे पदार्थों को लेकर चलती है, जिससे कि वो अपने मार्गों को अवरुद्ध कर देती है। इसीलिए जब यहाँ से प्रायद्वीपीय भारत से निकली हुई नदियाँ पूर्वी घाट की तरफ बढ़ती हैं तो उनका जो वेग है वो स्लो हो जाता है, और जो ये पश्चिमी घाट की तरफ जाती हैं इनका वेग काफ़ी तीव्र होता है और तीव्र गति से बहने के कारण ये डेल्टा का निर्माण नहीं कर पाती हैं। जबकि पूर्वी घाट की तरफ जाने वाली जो नदियाँ होती हैं इनका वेग स्लो हो जाता है और स्लो होने के कारण ये अपने मार्गों को भी अवरुद्ध कर देती हैं, जिसके कारण ये कई ज़्यादा त्रासदी लेके आती हैं, बाढ़ लेके आती है अपने साथ, और आगे चलते यानी यहाँ घाट के पास पहुँचते पहुँचते बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले ये यहाँ डेल्टा का निर्माण कर लेती हैं। इससे पहले आपको पता होगा, आपने सुना होगा सुंदरबन का डेल्टा। सुंदरबन का डेल्टा लगभग यहाँ पे है, यहाँ पे।
ये बांग्लादेश में पड़ता है सुंदरबन, जो ये सुंदरबन का डेल्टा है, और ये पश्चिम बंगाल में पड़ता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब गंगा, आपको पता है गंगा जब मैदानी भाग में प्रवेश करती है हिमालय से निकल कर, उसके बाद इसका वेग स्लो हो जाता है। उसके, इसके अलावा पूर्व, जो पूर्वी भारत है वहाँ से जब बांग्लादेश से, सॉरी हाँ, जब बांग्लादेश में आती है ब्रह्मपुत्र नदी, तो वो जब मिलती है तो उसका वेग भी स्लो हो जाता है, और स्लो होने के कारण अपने साथ लाई हुई कंकड़, मिट्टी और भी जितने भी अवरुद्ध पदार्थ होते हैं उनके द्वारा अपने मार्गों को ये रोक देती हैं, और जिनके कारण कई वर्ग किलोमीटर में, में डेल्टाओं का निर्माण हो जाता है। तो यही दोनों कंपेयर था, मैंने आपको इसके बारे में बताया। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।